हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका YouTube channel study with tiger. दोस्तों, यदि आप इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल और प्रेस बेल आइकन, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे। दोस्तों, आज समीक्षा अधिकारी का, ठीक है, पेपर हुआ है, जिसका मैं सी सीरीज का सॉल्व कराने जा रहा हूँ, ठीक है। तो ये लगभग 90% क्या 99% आप मान के चलिए कि ये एक्यूरेसी सही रहेगी, ठीक है। और जो क्वेश्चन डाउट वाले हैं उनको मैंने छोड़ दिया है, ठीक है। तो आप लोग इसको आप सर्च कर सकते हैं, मिला सकते हैं, मैंने काफ़ी खोजा है, ठीक है, और सर्च किया है, ठीक है। उसके बाद मैं ये आंसर लेके आ रहा हूँ। तो जो लोग पेपर नहीं दिए हैं वो भी देख सकते हैं कि उनको कितना क्वेश्चन आ रहा था, और आगे जो पीसीएस का 11 तारीख को पेपर है तो उसमें उनको काफ़ी इससे मदद मिलेगी, ठीक है। तो आइए हम देखते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है, ठीक है, पहला क्वेश्चन ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन है, ठीक है। सी सीरीज में जो पहला क्वेश्चन है वो सभी का रीजनिंग का है, ठीक है। तो इसमें क्या है, मोहित अपने घर से पश्चिम की ओर 15 मीटर जाता है, ठीक है। तो इसको आप बनाएंगे तो आप इसका आंसर जो होगा, ठीक है, वो आपका होगा, ठीक है, 10 किलोमीटर। आप मिला सकते हैं, आप इसका आंसर, ठीक है, देख सकते हैं, 10 किलोमीटर इसका आंसर होगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या अन्य तीन से भिन्न है? तो यहाँ पे अन्य तीन सौ भिन्न कौन सा होगा, ऑप्शन डी होगा, ठीक है। कैसे होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं 9 4 13, 8 5 13 और 6 7 13, ठीक है। तो सब, और ये 3 और 1 4 हो जाएगा, ठीक। तो ये सबसे भिन्न आपका 13 हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं, ए जो है बी का भाई है, सी का विवाह डी से हुआ है, यदि सी बी का भतीजा है तो ए जो है डी का क्या होगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ससुर हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका, ससुर हो जाएगा आंसर, ठीक है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में किसान समृद्धि योजना का गठन किस वर्ष में हुआ था? तो किस वर्ष में हुआ था ये आपका, ये 2018 में हुआ था, ठीक है। ये आप सारे क्वेश्चन नेट से मैंने सर्च किया, ठीक है। तो ये ऑथेंटिक न्यूज है आपका आंसर, तो आयोग के आंसर से ये बिल्कुल परफेक्ट करेगा, ठीक है, मैच करेगा। आयोग का आंसर क्या हो सकता है 3-4 दिन लगे, तो आप लोग यदि मिलाना चाहें तो मिला सकते हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित जनपदों में से किसमें साक्षरता दर सबसे कम है? तो ये आप जानते हैं सबसे सर, कम साक्षरता दर श्रावस्ती का है, ठीक है, श्रावस्ती का।
अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश राज्य में कुल सिंचित क्षेत्र का नहर सिंचाई क्षेत्र कितने प्रतिशत है? तो नहर से कितने प्रतिशत सिंचाई होती है यहाँ उत्तर प्रदेश में, तो बताइए। तो ये आपका उनतीस परसेंट, लगभग उनतीस परसेंट, अट्ठाईस दशमलव कुछ है तो उसको हम उनतीस परसेंट मानेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है, इस प्रश्न को आप देखिए सूचीबद्ध करिए, ठीक है, पहला और दूसरा, ठीक है, सुमेलित करना है। तो पीतल का सामान कहाँ होता है? पीतल का सामान मतलब ए का थर्ड, ठीक है, मुरादाबाद। पीतल सामान कहाँ मिलता है? मुरादाबाद में। और माचिस कहाँ होता है? तो ये आपका बरेली में माचिस बनती है, ठीक है। उसके बाद खेल का सामान कहाँ मिलता है? खेल का सामान आपका मेरठ में बनता है, ठीक है। और लकड़ी का नक्काशी कहाँ होती है? लकड़ी की नक्काशी होती है आपका सहारनपुर, ठीक है। तो ये आंसर जो होगा आपका ऑप्शन, ठीक है, मिला लीजिए। उसके बाद यहाँ पे देखिए ऑप्शन बी जो होगा वो आपका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन बी, ठीक है, option B is a right answer हो जाएगा, ठीक। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। तो यहाँ पे देखिए उत्तर प्रदेश के मुख्य लोकगीत कौन सा है? तो कौन सा मुख्य लोकगीत है बताइए। तो यहाँ पे जो होगा बिरहा चैती ढोला, ठीक है, बिरहा जो होता है ये उत्तर प्रदेश का लोकगीत है, ठीक है। उत्तर प्रदेश, अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य कौन से हैं? तो लोक नृत्य कौन सा है बताइए। तो चरकुला जो है, ठीक है, ब्रजभूमि चरकुला, तो ये आपका, ठीक है, चरकुला कर्मा पांडव, ठीक है, ये क्या है? लोक नृत्य है, ठीक है। अगला प्रश्न है, व्यापार सुविधा केंद्र एवं क्राफ्ट म्यूजियम की स्थापना उत्तर प्रदेश जनपद में हुई, तो कहाँ पे हुई है ये? आपका वाराणसी में हुई है, ठीक है, वाराणसी में। अगला प्रश्न है, इफ्को यूरिया खान कारखाना उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस स्थान पर है? तो ये कहाँ पे है? आंवला, मतलब ये आपका प्रतापगढ़, आंवला जो है, ठीक है, आंवला से है अनोला, ठीक है, तो ये आपका आंवला है, ठीक। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है, कौन सा सुमेलित नहीं है? तो नागरिकता कहाँ पे है? भाग दो में है, तो ये तो सही है नागरिकता। संघ राज्य क्षेत्र किस में दिया गया है? ये आपका, ठीक है, सेवन में है। नगर पालिका किस में दिया गया है? ये आपका, ठीक है, नाइन ए है। तो यहाँ पे सुमेलित नहीं है जो निर्वाचन होगा, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न।
अब इस प्रश्न को देखिए, नीचे दिए गए कथन में कथन ए तथा आर दूसरा कारण आर है। तो इसमें देखिए क्या है, कथन क्या कह रहा है, अभिकथन है राज्य की कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग संसद के कानूनों तथा राज्यों में लागू कानूनों का अनुपालन सुनिश्चित करने हेतु होता है। कारण है अपनी कार्यपालिका शक्तियों का प्रयोग करके भारत सरकार राज्यों को आवश्यक निर्देश दे सकती है। तो यहाँ पे कौन सा सही होगा, यहाँ पे दोनों सही होगा, ठीक है। और आर जो है, ठीक है, ए की व्याख्या कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो होगा आंसर वो ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन ए जो होगा वो सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। आज के पेपर में सबसे ज्यादा सुमेलित वाले क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सूची फर्स्ट है और सूची सेकंड है। तो सातवीं अनुसूची में क्या है बताइए। तो यहाँ पे हमें क्या है, सही कूट का उत्तर दीजिए। तो ठीक है, सातवीं अनुसूची में क्या है, सातवीं में है, सातवीं में है आपका भाषा, ठीक है। तो सातवीं में क्या है, तो यहाँ पे देखिए, तो ए का क्या है, सातवीं का ए का थर्ड होगा, ठीक है, ए का थर्ड होगा। सातवीं में नहीं, आठवीं अनुसूची में, ठीक है, आठवीं में भाषा है, बाईस भाषाएं हैं। और सातवीं अनुसूची में क्या है, संघ राज्य तथा समवर्ती सूचियां हैं। और नौवीं में क्या है, दसवीं में तो दल बदल है, ठीक है, दसवीं में क्या है, दल बदल है। और नौवीं अनुसूची में क्या है, ये है, ठीक है, कुछ अधिनियमों का विधि मान्यकरण। तो यहाँ पे देखिए, ठीक है, ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन जो होगा यहाँ पे ऑप्शन डी होगा, आप मिला लीजिएगा, ठीक है, ऑप्शन डी होगा, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से सुमेलित नहीं है। तो सुमेलित जो नहीं है उसका बताइए, ठीक है। तो यहाँ पे जो है और अंतरराज्यीय परिषद जो है उन्नीस सौ नब्बे में है, ठीक है। राष्ट्रीय विकास परिषद जो है ये आपका है नाइनटीन फिफ्टी टू, ठीक है, नाइनटीन फिफ्टी टू है। तो यहाँ पे नाइनटीन फिफ्टी फोर लिखा है तो वो गलत ऑप्शन होगा, ठीक है, बाकी सारे सही है। केंद्रीय सतर्कता आयोग उन्नीस सौ चौसठ है और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग उन्नीस सौ तिरानवे है, ठीक है। तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग कब है, उन्नीस सौ तिरानवे। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। तो यहाँ पे देखिए नीचे दिए गए कथन में, ठीक है, कथन क्या है हमारा, जब एक देश के भुगतान उसके व्यापार में वस्तुओं, सेवाओं, स्थानांतरण एवं विशुद्ध आय की प्राप्तियों से अधिक हो जाते हैं तब उसे चालू खाता घाटा कहा जाता है। तो कारण क्या है, चालू खाता घाटा तब होता है जब एक देश वस्तुओं, सेवाओं एवं पूंजी का अधिक निर्यात करता है। तो यहाँ पे क्या होगा, ए सही है, ठीक है, ए जो है सही है और कारण क्या है वो गलत है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन जो होगा वो आपका, तो यहाँ पे ऑप्शन जो होगा वो आपका सी हो जाएगा, ठीक है, आप मिला लीजिएगा। ए सत्य है किंतु आर असत्य है, ठीक है।
तो ये अगला प्रश्न है, हरित बांड के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? ठीक ठीक है, कथन सत्य नहीं है, तो इसकी बात कर रहा है। तो यहाँ पे जो आंसर होगा आपका, ठीक है, हरित बांड वित्तीय बाजार नवाचार है, ठीक है, ये आपका क्या होगा ऑप्शन, ठीक है, गलत है, ठीक है, बाकी सब सही है, आप मिला लीजिएगा इसका, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, डिफेंस एक्सपो और उसके स्थान को विभिन्न वर्षों के साथ सुमेलित कीजिए। डिफेंस एक्सपो जो हुआ था वो 2020 वाला कब हुआ था? फरवरी में हुआ था, ठीक है, कब हुआ? लखनऊ में हुआ था, ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद कौन सा हुआ है? तो ए का सेकंड जो होगा, ठीक है, ए का सेकंड, डी का मतलब क्या है, डी का थर्ड होगा, ठीक है, तो डी का आपका थर्ड हो गया। ए का क्या है, 2016 में कहाँ कहाँ हुआ था? तो 2016 में होता गोवा में हुआ था, ठीक है। डिफेंस एक्सपो कब हुआ था? 2016 का गोवा में हुआ था, ठीक है। और 2018 में कहाँ हुआ था? 2018 में चेन्नई में हुआ था, ठीक है। तो 19 का आपका हैदराबाद में हुआ था। तो ये हमारा कौन सा ऑप्शन होगा, आइए देखते हैं। तो हमारा कौन सा ऑप्शन मिल रहा है? ऑप्शन बी मिल रहा है, ठीक है। ऑप्शन बी जो होगा वो सही उत्तर हो जाएगा हमारा, ठीक। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, उन्नीसवां क्वेश्चन है, ठीक है। शिक्षा एवं संस्कृति के लिए सांस्कृतिक संसाधन एवं प्रशिक्षण केंद्र सीसीआरटी की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी में की गई थी। सीसीआरटी का उद्देश्य शिक्षा को संस्कृत से जोड़ना था। तो यहाँ पे कौन सा आंसर होगा? यहाँ पे आपका जो है, ठीक है, ए और ठीक है, कथन और कारण दोनों सत्य हैं, लेकिन जो आर है, ठीक है, कथन कारण वो एक ही व्याख्या नहीं कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो दोनों सत्य हैं, लेकिन ऑप्शन बी जो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी, ठीक है, दोनों सत्य हैं तथा आर एक ही सही व्याख्या नहीं कर रहा है, ठीक है। अगला प्रश्न है बीसवां, बांग्ला उत्सव निम्न राज्य में मनाया जाता है। तो कहाँ मनाया जाता है ये? आपका त्रिपुरा में मनाया जाता है, ठीक है। बांग्ला उत्सव कहाँ मनाया जाता है? त्रिपुरा में। जिस जीवाश्म ईंधन में एकमात्र ऊर्जा का चरम स्रोत है, पृथ्वी है, समुद्र है, सूर्य है, चंद्रमा है। तो यहाँ पे पृथ्वी, पृथ्वी ही, ठीक है, जीवाश्म ईंधनों का, ठीक है, चरम स्रोत है। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी तंत्र का प्रेरक बल कौन सा होता है? ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, पारिस्थितिकी तंत्र का प्रेरक बल सौर ऊर्जा होता है, ठीक है, सौर ऊर्जा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ पृथ्वी पर प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला सबसे कठोरतम पदार्थ है? तो कौन सा है सबसे कठोर? आपका हीरा है, ठीक है, हीरा सबसे कठोर होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा लौह धातु के क्षयकरण में आवश्यक है? तो क्या आवश्यक है आपका? ऑक्सीजन तथा नमी। ठीक है, ऑप्शन बी जो होगा वो सही होगा। अगला प्रश्न है, महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए निम्न में से कौन सा यंत्र प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पे कौन सा प्रयोग किया जाता है? सोनार। ठीक है, सोनार का प्रयोग किया जाता है। रामसार सम्मेलन संबंधित है, तो रामसार सम्मेलन किससे है? आर्द्र भूमि संरक्षण से। ठीक है, तो ये ऑप्शन डी जो होगा वो ये सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, 140 प्रश्न है इसलिए, ठीक है, मैं लगभग इसको दो पार्ट में लेके आऊँगा। ठीक है, तो जल्दी जल्दी इसीलिए करवा रहा हूँ, इसको एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, एक्सप्लेन करूँगा तो टाइम ज़्यादा लग जाएगा। ठीक है, तो वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए जल्दी जल्दी मैं क्वेश्चन इसका आंसर बता रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए विटामिन के किससे है? विटामिन देखिए पहले विटामिन सी, सी किससे है? नींबू से है। ठीक है, तो ये आप जानते हैं। विटामिन के किससे है? विटामिन के है आपका, ठीक है, विटामिन के किससे है? तो ये आपका हो जाएगा अल्फा अल्फा। ठीक है, के किससे? अल्फा अल्फा से है। और विटामिन डी किससे है? तो विटामिन डी होगा आपका थर्ड से। और विटामिन ई, विटामिन ई तो आप जानते ही हैं, गेहूं के भ्रूण तेल से। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन जो होगा वो मिलाना है, कूटबद्ध करना था, तो यहाँ पे आंसर जो होगा वो ऑप्शन डी होगा। ठीक है, ऑप्शन डी जो होगा वो सही उत्तर हो जाएगा। लाठी क्लब की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की थी? तो भगत सिंह, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल। बताइए कौन सा है? तो यहाँ पे आपका जो होगा ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, बाल गंगाधर तिलक। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। ईश्वर के बारे में सोचने के लिए मेरे पास वक्त नहीं है, क्योंकि अभी इस धरती पर ही बहुत काम किया जाना है। उपरोक्त कथन किसका है? ठीक है, तो ये उपरोक्त कथन किसका है? ये आपका दयाराम दयानंद सरस्वती। ठीक है, स्वामी दयानंद सरस्वती। ऑप्शन बी जो होगा वो सही उत्तर है। ठीक है, आइए देखते हैं अगला प्रश्न। तो देखिए निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। तो क्लाइव का पुनः भारत आगमन, इलाहाबाद की संधि, बक्सर का युद्ध, वारेन हेस्टी का भारत का गवर्नर बनना। उपयुक्त घटनाओं के घटित क्रम के कलानुसार, ठीक है, कूटबद्ध कौन सा होगा बताइए, कौन सा पहले घटना हुई है? तो इसको हम काल के अनुसार देखेंगे। तो हमारा जो होगा रॉबर्ट क्लाइव, ये कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्रह सौ सड़सठ में। ठीक है, तो इसको हम सत्रह सौ सड़सठ में ये रॉबर्ट, देखिए क्लाइव का पुनः भारत आगमन हुआ था सत्रह सौ सड़सठ में, सत्रह सौ सड़सठ में हुआ था। और आपका इलाहाबाद की संधि कब हुई थी? सत्रह सौ पैंसठ में हुई थी। इलाहाबाद की संधि सत्रह सौ पैंसठ में हुई, ठीक है। और बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ, ये तो आप जानते ही हैं सत्रह सौ चौंसठ, ठीक है। और वारेन हेस्टी का भारत का गवर्नर जनरल कब बना था? तो ये सत्रह सौ बहत्तर में बना था, तो सत्रह सौ बहत्तर ये भी हो गया। अब आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें कौन सा आंसर सही होगा? तो आंसर आपका जो होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन ए जो होगा वो सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। तो यहाँ पे देखिए कौन सा सही है। तो इसमें क्या दिया गया है, सही के साथ सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट में तो आपको आंसर बताना है, ठीक है। तो कौन सा क्या होगा? तो इलाहाबाद की संधि, इलाहाबाद की संधि देखिए ऊपर भी पूछा है और यहाँ भी पूछा है, ठीक है। सत्रह सौ पैंसठ में है, ठीक है, सत्रह सौ पैंसठ। इलाहाबाद की संधि देखिए डबल रिपीटेड हो गया है, तो ये आपका सत्रह सौ पैंसठ हो जाएगा। और सत्रह सौ पैंसठ मतलब ए का फोर, तो ए का फोर जो होगा वो हमारा किस ऑप्शन में है? एक ही ऑप्शन है, तो वही ऑप्शन हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए, ठीक है, ऑप्शन बी जो होगा वो सही उत्तर हो जाएगा आपका, ठीक है, क्योंकि ए का फोर जो है हमारा केवल एक ही ऑप्शन में, इसलिए हम ए का फोर लगा देंगे, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। रज्मनामा किस हिंदू ग्रंथ का फारसी अनुवाद है? तो रज्मनामा किसका है? महाभारत का है, ठीक है। ये आप लगा लीजिए सही उत्तर, महाभारत। तो यहाँ पे देखिए कालक्रम के अनुसार, ठीक है, इसको भी लगाना है आपको। तो कन्नौज का युद्ध, चंदेरी का युद्ध, तालकोटा का युद्ध, चौसा का युद्ध, तो इसका कालक्रम बताइए। तो कन्नौज का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ चालीस में, ठीक है, ये हो जाएगा आपका पंद्रह सौ चालीस में, ठीक है। चंदेरी का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ अट्ठाईस में, तो ये पंद्रह सौ अट्ठाईस हो जाएगा। तालीकोटा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ पैंसठ में, तो ये पंद्रह सौ पैंसठ हो जाएगा, ठीक है। चौसा का युद्ध हुआ था आपका पंद्रह सौ उनतालीस में, तो ये पंद्रह सौ उनतालीस हो जाएगा, ठीक है। तो अब आप इसका आंसर बता सकते हैं कि आपका आंसर कौन सा सही होगा, ठीक है। तो अब इसका देख लीजिए कौन सा होगा। तो ये आपका आंसर जो होगा, देखिए आपका पहले कौन सा होगा, ठीक है। तो दो चार एक तीन, तो दो चार एक तीन कैसे होगा, दो चार एक तीन, तो ऑप्शन बी जो होगा वो सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। दो चार एक तीन के हिसाब से, ठीक है, दो चार एक तीन हो जाएगा आपका आंसर। आइए देखते हैं अगला प्रश्न।
तो यहाँ पे देखिए, इसको भी आपको कालक्रम, काल क्रमानुसार व्यवस्थित करना है। गांधी इरविन समझौता, पूना पैक्ट, ठीक है, राष्ट्रीय स्वतंत्रता की घोषणा, सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो यहाँ पे कौन सा होगा बताइए। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन कब हुआ था बताइए? तो ये तीस में हुआ था, उन्नीस सौ तीस में, ठीक है। और ये आपका लगभग हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में ये हुआ था, और पूना पैक्ट लगभग बत्तीस में हुआ था, ठीक है। तो ये यहाँ से आपका आंसर जो होगा वो आपका निकल के आएगा ऑप्शन ए, ठीक है। ऑप्शन ए जो होगा वो आपका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी सूची को, ठीक है, आपको मिलाना है। तो कैसे मिलाना देखते हैं। इंडियन एसोसिएशन, तो इंडियन एसोसिएशन का क्या हो जाएगा आपका सुरेंद्रनाथ बनर्जी, ठीक है, ये हो जाएगा सुरेंद्रनाथ बनर्जी। पूना सार्वजनिक सभा, तो इसका क्या हो जाएगा आपका महादेव गोविंद रानाडे, ठीक है, तो ये आपका ये हो जाएगा। फिर बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, उसका कौन सा होगा, ये आपका फिरोज शाह मेहता हो जाएगा, ठीक है, तो ये आपका मेहता जी हो गए। और मद्रास महाजन सभा का क्या होगा, ये आपका आनंद चार्लू, ठीक है, आनंद चार्लू, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर जो होगा उस हिसाब से कौन सा ऑप्शन होगा आपका, ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए। तो यहाँ पे कौन सा होगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, ठीक है। इंपीरियल गजेटियर के संकलनकर्ता कौन थे, तो बताइए इसके कौन थे, तो विलियम विल्सन हंटर, तो ये आपका हो गया ऑप्शन बी, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन है देखिए, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा की गई थी, ठीक है, ये सही है। लेमेस्टर इस न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे, तो ये भी आपका ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए, केवल फर्स्ट सही है, ठीक है, ठीक। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, प्रमाणित बीज के थैलों पर प्रयोग किए जाने वाले टैग का रंग किस कलर का होता है? तो नीला, सफेद, बैंगनी, सुनहरा। तो यहाँ पे नीला होता है, ठीक है, उस पे नीला कलर का होता है टैग, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो होगा वो सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित है? सहकारिता आंदोलन, ठीक है, तो इसमें आपका कौन सा सही सुमेलित है? तो इसमें आपका, ठीक है, ये आप देख लीजिएगा। वैसे हमारे हिसाब से जो इसका आंसर होगा वो ऑप्शन, ठीक है, बी होगा, ठीक है, ऑप्शन बी जो होगा सही उत्तर होगा। बाकी इसका स्टार है, ये आप एक बार मिला लीजिएगा, ठीक है, आप इस क्वेश्चन को एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न।
निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक फसल क्षेत्र के अंतर्गत सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो ये आपका जो डी ऑप्शन है वो तिल, ठीक है, हमीरपुर, ये आपका सही सुमेलित नहीं है, ठीक है, बाकी आपका सही सुमेलित है। यदि आपको कोई क्वेश्चन इसमें आपको लग रहा है कि इसका क्वेश्चन का आंसर गलत हमने बताया है, तो आप कमेंट बॉक्स में उसका आंसर सही बता दीजिए, ठीक है, जिससे और लोगों को भी कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। देश की पहली इंटरसिटी इलेक्ट्रिक बस सेवा फरवरी 2020 में पब्लिक प्राइवेट साझेदारी मॉडल के अंतर्गत शुरू करने वाला राज्य कौन सा है? तो ये कौन सा राज्य है? वो आपका महाराष्ट्र है, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। फोर्टी टू, फोर्टी टू का देखिए, deposit insurance and credit guarantee insurance निगम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर, ठीक है, कौन सा कथन सही है? तो भारतीय रिजर्व बैंक की एक सहायक है, पाँच लाख की जमा इसके द्वारा बीमित है, तो कौन सा है? तो इसमें केवल आपका ओनली टू होगा, ठीक है, पहला गलत है, ठीक है, क्या पहला गलत है, बयालीस का केवल दो, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। तो यहाँ पे देखिए इंडियन बैंक आपका कौन सा है? इंडियन बैंक आपका पब्लिक सेक्टर बैंक है, ठीक है, आपका public sector bank Indian bank है। और आईसीआईसीआई बैंक है जो वो प्राइवेट बैंक है, मतलब निजी बैंक है, ठीक है, तो ये प्राइवेट बैंक हो गया। उसके बाद आपका सिटी बैंक, सिटी बैंक कैसा है? ये आपका विदेशी बैंक है, ठीक है। और सारस्वत बैंक कौन सा? ये आपका सहकारी बैंक है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर जो निकल के आएगा वो आपका कौन सा होगा? ऑप्शन डी, ठीक है, ऑप्शन डी जो होगा वो सही उत्तर होगा। आइए देखते हैं, तो यहाँ पे आंसर जो होगा वो ऑप्शन डी निकल के आ रहा है, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। तो यहाँ पे दो कूट दिए गए हैं, ठीक है। अभी अभिकथन क्या है? ऑपरेशन ट्रीट के अंतर्गत आरबीआई एक ही समय में अल्पकालीन प्रतिभूतियों को बेचकर दीर्घकालीन प्रतिभूतियों को खरीदता है। इस ऑपरेशन का मुख्य उद्देश्य दीर्घकालीन निवेश को बढ़ाना है। तो यहाँ पे ठीक है, दोनों दिया गया और दोनों कारण सही है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? Option first is a right answer हो जाएगा, ठीक है, पहला सही होगा और इसकी व्याख्या कर रहा है, ठीक है, कारण जो है वो कथन का व्याख्या कर रहा है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। निम्नलिखित में से व्यवसाय का सामाजिक उद्देश्य है, तो क्या है व्यवसाय का सामाजिक उद्देश्य है? व्यवसायिक समन्वय, ठीक है, ऑप्शन सी जो होगा वो सही उत्तर होगा, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न।
2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से नगरीकरण का स्तर सबसे निम्न है, तो कहाँ का है निम्न? तो ये भी क्वेश्चन का आप, ठीक है, कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर दीजिएगा। वैसे हमने इसका मिजोरम, ठीक है, लगा रखा है, बाकी आप देख के इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। निम्नलिखित राज्य केंद्र शासित राज्यों में जरबा जनजाति का निवास स्थान कहाँ पे है? तो जरबा जनजाति जो है, ठीक है, अंडमान निकोबार में है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, तो यहाँ पे आप कूट सुमेलित करिए, ठीक है, तो बताइए कौन सा होगा। तो यहाँ पे जो होगा, ठीक है, गुरु महिसानी, तो गुरु महिसानी किससे हैं? ये आपका लौह अयस्क होगा, ठीक है, ये लौह अयस्क, ये आपका लौह अयस्क हो जाएगा, ठीक है। और तलचीर, तलचीर आपका जो होगा वो आपका कोयला हो जाएगा, तलचीर कोयला। जादूगुड़ा, तो जादूगुड़ा तो आप जानते ही हैं, यूरेनियम का है, ठीक है। और जावर जो होगा आपका जस्ता होगा। तो यहाँ पे आंसर जो होगा आपका कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन, ऑप्शन सी जो होगा वो सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर लगा लीजिए, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारत में मानसून की उत्पत्ति निम्नलिखित पवनों में से किसके द्वारा होती है? तो किसके द्वारा होता है? साउथ पश्चिम पवन द्वारा, ठीक है, दक्षिण पश्चिम पवन द्वारा, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। तो निम्नलिखित में से किस राज्य के से कर्क रेखा नहीं गुजरती है? तो कर्क रेखा नहीं गुजरती है, किससे नहीं गुजरती है? मिजोरम, मणिपुर से, ठीक है, मणिपुर से जो है कर्क रेखा नहीं गुजरती है। तो ये 50 क्वेश्चन, ठीक है, पार्ट 1 हो गया, और अगला 50 क्वेश्चन फिर पार्ट 2 और फिर 40 क्वेश्चन, क्योंकि 140 क्वेश्चन है, ठीक है। तो सारे क्वेश्चन एक वीडियो में बनाएंगे तो काफ़ी लंबी वीडियो हो जाएगी। तो दोस्तों यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस बेल आइकन, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता है, ठीक है। आपको अभी दूसरा वीडियो भी अपलोड हो जाएगा, ठीक है, तो इसको आप मिलाइए और कोई भी दिक्कत होती है तो आप कमेंट बॉक्स में, ठीक है, इसका उत्तर दे दीजिएगा। Thank you friends for watching my video. जय हिंद, जय भारत।